नमस्कार आप सभी को, मैं गौरव शर्मा आप सभी के लिए लाया हूं हरियाणा GK के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन आपके प्रत्येक District कोर्ट में रिपीट हो रहे हैं। आप हमारे कमेंट बॉक्स में देख सकते हो सर हमसे ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो मैं उन्हीं क्वेश्चनों को लाया हूं। अब यही क्वेश्चन आपके स्टेनो के एग्जाम में, क्लर्क के एग्जाम में और एचएससी के एग्जाम में भी पूछे गए हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चन को कम से कम आप दो बार देखें अच्छे से और अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लें ताकि आप अपने इंटरव्यू को क्रैक कर पाएं और सरकारी नौकरी प्राप्त कर पाएं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले प्लीज एक लाइक जरूर करें गुरु दक्षिणा के रूप में। तो आपका पहला क्वेश्चन है, हरियाणा के पहले सीएम कौन है? आप मेरे कमेंट बॉक्स में देख सकते हो, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। तो हरियाणा के पहले सीएम है पंडित भगवत दयाल शर्मा। हरियाणा के पहले राज्यपाल, जो भी मैं आपको करा रहा हूं वो हरियाणा का फर्स्ट है, ठीक है भाई, फर्स्ट। हरियाणा के पहले राज्यपाल, तो हरियाणा के पहले राज्यपाल हैं आपके धर्मवीर, धर्मवीर जी। इसके बाद हरियाणा की पहली विधानसभा अध्यक्ष महिला, तो भैया बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। हरियाणा की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष है श्रीमती सन्नो देवी, श्रीमती सन्नो देवी। इसके बाद है आपकी प्रथम महिला पर्वतारोही, हरियाणा की प्रथम महिला पर्वतारोही। तो भैया सबको पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, संतोष यादव। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम पुरुष विधानसभा अध्यक्ष, प्रथम पुरुष विधानसभा अध्यक्ष, तो आप बताएंगे प्रथम पुरुष विधानसभा अध्यक्ष है हमारे राव वीरेंद्र सिंह, राव वीरेंद्र सिंह। प्रथम पुरुष पर्वतारोही कौन है? जो पहली बार जो पुरुष है हमारे पर्वत पे चढ़े, वो है हमारे रामलाल। इसके बाद प्रथम महिला विधायक, तो प्रथम महिला विधायक है हमारी श्रीमती श्रीमती स्नेहलता, स्नेहलता जी। इसके बाद प्रथम चुनाव आयुक्त हरियाणा के, तो भैया प्रथम चुनाव आयुक्त है हमारे हरियाणा के बाबू आनंद स्वरूप।
इसके बाद प्रथम एडवोकेट जनरल, तो प्रथम एडवोकेट जनरल है हमारे प्रथम चुनाव आयुक्त, सॉरी प्रथम चुनाव आयुक्त है हमारे जेके दुग्गल। प्रथम चुनाव आयुक्त है हमारे जेके दुग्गल। और प्रथम एडवोकेट जनरल है हमारे, जो मैंने अभी बताया था आपको, श्री बाबू आनंद स्वरूप, बाबू आनंद स्वरूप। और लोकायुक्त कौन है हमारे? लोकायुक्त है हमारे प्रीतम पाल सिंह, प्रीतम पाल सिंह। भारत में अंतरिक्ष, भारत की तरफ से अंतरिक्ष में जाने वाली भारत की प्रथम महिला कौन है? सबको पता होना चाहिए, मैं करा चुका हूं, कल्पना चावला। ठीक है। प्रथम फिल्म, प्रथम फिल्म है हमारी हरियाणा की धरती, कब आई थी? 1968 में आई थी। और प्रथम सफल फिल्म कौन सी है? प्रथम सफल फिल्म है हमारी बहुरानी, हरियाणा की प्रथम सफल फिल्म जो सुपरहिट हुई थी, वो कब आई थी आपकी? वो आई थी 1983 में। और सुपर डुपर हिट फिल्म कौन सी थी हरियाणा की? चौदहवां क्वेश्चन है, सुपर डुपर हिट यानी सबसे ज्यादा सफल फिल्म, तो चंद्रावल, चंद्रा चंद्रावल। ठीक है, चंद्रावल। तो इस तरीके से आप बता सकते हो। इसके बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद मैं लाता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम एनसीसी अकादमी, प्रथम एनसीसी अकादमी की स्थापना कहां हुई? हरियाणा में तो हुई, लेकिन कहां हुई? तो भैया ये हुई आपकी घरौंडा, घरौंडा, घरौंडा में भी कहां हुई? करनाल में। ठीक है, प्रथम एनसीसी अकादमी की स्थापना घरौंडा करनाल। सैनिक स्कूल, तो भैया सैनिक स्कूल कहां है? मैंने करवाया हुआ है आपको, कुंजपुरा करनाल में। प्रथम सैनिक स्कूल कहां है हरियाणा का? कुंजपुरा करनाल। प्रथम राष्ट्रपति शासन कब लगा? भैया हरियाणा में प्रथम राष्ट्रपति शासन लगा 21 नवंबर 1967 को, 21 नवंबर 1967। प्रथम विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र, हरियाणा का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा? कुरुक्षेत्र। और इसकी स्थापना कब हुई? मैंने आपको करवाया था 1956 में। प्रथम कॉलेज, हरियाणा का प्रथम कॉलेज है भैया पंडित नेकी राम शर्मा कॉलेज।
इसके बाद प्रथम कैंसर संस्थान कहां है भैया? बाढ़सा झज्जर, बाढ़सा में है भैया, झज्जर में। प्रथम समाचार पत्र, हमारे हरियाणा के प्रथम समाचार पत्र का नाम क्या है? हरियाणा ही है जी, ठीक है। इसके बाद प्रथम राज्य कवि उदय भानु हंस, उदय भानु हंस। हरियाणा के प्रथम राज्य कवि कौन है? उदय भानु हंस। और सबसे पहले हरियाणा में शराब बंद कब हुई थी? तो सबसे पहले हरियाणा में शराब बंद हुई थी 1 जुलाई 1996 को। आर्य समाज की प्रथम शाखा कब खुली? तो आर्य समाज की प्रथम शाखा जो खुली थी भैया वो खुली थी आपकी रेवाड़ी में 1880 में, रेवाड़ी में 1880 में। कांग्रेस की प्रथम शाखा, सीधी सी बात है, 1885 में कांग्रेस स्थापना हुई, 1886 में, लेकिन कहां पे हुई? 1886 में अंबाला में हुई जी, अंबाला। इस तरीके से 25 क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, आप इनको अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये हरियाणा में प्रथम है, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। अगर आपको जॉब चाहिए सरकारी, मैं आप लोगों के लिए तत्पर हूं, तो आप जरूर इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे। अब आपके लिए होमवर्क के रूप में मैं दे देता हूं जो क्वेश्चन आपको कमेंट में करने हैं, तो आप कमेंट में करके हमें बताएं हरियाणा का प्रथम पुरुष जो जेल में गया था, हरियाणा का प्रथम पुरुष, हरियाणा का प्रथम पुरुष जो जेल गया था, जो जेल गया था वो कौन था? एक क्वेश्चन ये आपका होमवर्क। और दूसरा क्वेश्चन है आपका हरियाणा की प्रथम महिला पायलट बताइए। दूसरा क्वेश्चन है हरियाणा की प्रथम महिला पायलट। ये आपके दो होमवर्क क्वेश्चन है, इनको आप कमेंट में करेंगे। और प्लीज आप इस वीडियो को बार-बार देखें ताकि आपको ये क्वेश्चन रट जाएं और जब जज साहब के सामने इंटरव्यू में, एग्जाम में आप आराम से इनको कर पाएं। और जरूर इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को प्लीज, इस क्लास को जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंस्टा, फेसबुक और व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करें। और मैं आप सभी को जो भी आपके डाउट होंगे कमेंट में मुझे बताइए, मैं उनको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। और अभी गुरुग्राम District कोर्ट की लिस्ट आउट नहीं हुई है इंटरव्यू की, जैसे ही डेट आ जाएंगी मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि शुरू से फॉर्म भरे गए हैं तो इस वजह से दिक्कत आ रही है। तो फिर भी कोई जानकारी होगी तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। आशा है आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी। जरूर इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपके पास हमारी नौकरी से संबंधित, जीके से संबंधित अपडेट आती रहे।
नमस्कार। और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा हरियाणा GK के, इंडिया GK के, जिससे आप उनको और प्रोसेस सर्वर के और पीएन के, पीएन के काम क्या होते हैं सारा कुछ मैं डाल दूंगा, जिससे आप अपने इंटरव्यू को, अपनी जॉब को प्राप्त करने में सहायता मिल सके। तो मैं तो आपके लिए इतना कुछ कर रहा हूं, बस आपकी ड्यूटी है कि इनको अच्छे से देखें, पढ़ें और तैयारी करें। इस वीडियो को कम से कम दो या तीन बार सुबह शाम देखें, तभी आप इंटरव्यू क्लियर कर पाएंगे। नमस्कार। और अभी आपको एक बात और बताने में भूल गया, दिल्ली का एक लड़का है मनिंदर, उसका गुरुग्राम में स्टेनो में सिलेक्शन हो गया है। उसने मुझसे ही तैयारी की थी स्टेनो में, जिसे हम क्लर्क कह रहे हैं। तो आप सभी अच्छे से तैयारी करें, हो सकता है कि आपका नाम भी आ जाए। नमस्कार।